So hello everyone, welcome back to another new video. आज के वीडियो पे मैं आप लोगों को pi network में Mainnet checklist पूरा करने का प्रोसेस बताऊंगा। Mainnet checklist पूरा करना मैंडेटरी है क्योंकि जो pi आप माइन कर रहे हो उसको अगर आपको विड्रॉ करना है तो आप डायरेक्टली उसको सेल करके विड्रॉ नहीं कर पाओगे। उसके लिए कुछ प्रोसेस होते हैं, जैसे सबसे पहले आपको KYC complete करना होता है, उसके बाद आपको Mainnet checklist पूरा करना होता है। Mainnet checklist पे सेवन स्टेप्स रहते हैं, अगर पूरा कंप्लीट कर लेते हो उसके बाद आपका बैलेंस जो है माइग्रेट होता है Mainnet पे। उसके बाद ही अवेलेबल बैलेंस पे उसको ट्रांसफ़र करके आप किसी को भी सेंड कर सकते हो या फिर कोई भी जब ये एक्सचेंज पे लिस्ट हो जाएगा तब आप सेल करके विड्रॉ कर सकते हो। तो चलिए देख लेते हैं लाइव के सातों स्टेप्स को हमें कैसे कंप्लीट करना है। तो उसके लिए सिंपली आप Pi network एप्लीकेशन ओपन करेंगे, उसके बाद थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको Mainnet के ऑप्शन पे आना है। तो कुछ ऐसा पेज आपके सामने शो होगा। यहाँ पे देखोगे तो तीन ऑप्शन है, पहले थोड़ा सा मैं इसके बारे में बता देता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहला अनवेरीफाइड बैलेंस है, ठीक है। ये वो बैलेंस है जो आपके रेफरल टीम और सिक्योरिटी सर्कल के थ्रू आपको मिले हुए हैं। तो जो बैलेंस यहाँ पे आपको शो हो रहा है ये अनवेरीफाइड है। जैसे जैसे आपके टीम KYC complete करेंगे तो ये वेरीफाई हो जाएगा, उसके बाद ये ट्रांसफर होने के लिए एलिजिबल हो जाएगा आपके Mainnet पे। उसके बाद सेकंड ऑप्शन है transferable balance to mainnet का। तो यहाँ पे वो बैलेंस आपको शो होगा जो कि अवेलेबल है Mainnet वॉलेट पे ट्रांसफर होने के लिए, ठीक है। इनिशियली आपने अगर खुद से खुद का KYC complete कर लिया है तो ये बैलेंस आपका जो है वो ट्रांसफ़र हो जाएगा। और बाकी जैसे आपके टीम जो है KYC complete करेंगे तो वो अनवेरीफाइड बैलेंस भी वेरीफाई होकर के ट्रांसफ़र हो जाएगा Mainnet पे। उसके बाद थर्ड ऑप्शन आपको यहाँ पे माइग्रेटेड टू Mainnet दिखता है, ठीक है। अगर ये पूरा स्टेप्स आप कंप्लीट कर लेते हो, जो मैं अभी आप लोगों को लाइव करके भी दिखाऊंगा, तो जो जितने भी बैलेंस आपका माइग्रेट हो जाएंगे वो यहाँ पे आपको शो होने लगेंगे। ओके, तो चलिए देख लेते हैं कि कैसे Mainnet checklist पूरा करना है। तो उसके लिए आपको सिंपली Mainnet checklist पे क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे आप देखोगे तो आपको सात स्टेप दिख जाते हैं, ठीक है। आप देख देख सकते हो सात स्टेप हमें दिख चुके हैं। उसके बाद ही यहाँ पे आपका जो बैलेंस है वो माइग्रेट होगा Mainnet पे। तो step by step आपको कंप्लीट करना है। तो सबसे पहला यहाँ पे डाउनलोड आपको pi ब्राउज़र का ऑप्शन है, तो आपको सिंपली pi ब्राउज़र एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होता है प्ले स्टोर पे, ठीक है। अगर अभी तक आपने यहाँ पे नहीं किया है तो स्टार्ट पे क्लिक करोगे, तो उसके बाद sign in to Pi browser पे क्लिक करोगे, उसके बाद ये प्ले स्टोर पे रिडायरेक्ट हो जाएगा और आपको वहाँ पे pi ब्राउज़र एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए बताएगा। डाउनलोड करके उसको आपको सिंपली ओपन कर लेना है, ठीक है। तो आपका सामने कुछ ऐसा पेज आ जाएगा। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे इंस्टॉल कर रखा है तो डायरेक्टली मेरा यहाँ पे pi ब्राउज़र एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। उसके बाद आपको फिर से बैक आना है और यहाँ पे Mainnet checklist पे देख सकते हो ये कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद सेकंड ऑप्शन यहाँ पे वॉलेट क्रिएट करने का, तो आपको एक pi wallet क्रिएट करना होता है जहाँ पे आपका pi जो है स्टोर रहेगा। बहुत ही ध्यान से आपको वॉलेट क्रिएट करना है और क्रिएट करते वक्त आपको पास फ्रेज मिलता है, उसको आपको संभाल के रखना है, जो मैं अभी आपको आगे चल के बताऊँगा भी। तो वॉलेट क्रिएट करने के लिए सिंपली स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, फिर से आप sign in to Pi browser पे क्लिक करेंगे तो आपका pi ब्राउज़र एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको वॉलेट डॉट pi का ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही कुछ ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पे सिंपली आपको जनरेट न्यू वॉलेट पे क्लिक करना है।
तो उसके बाद कुछ ऐसा पेज आता है, यहाँ पे आपको 24 वर्ड्स का जो है पास फ्रेज शो होगा। तो इसको आपको बहुत अच्छे तरीके से संभाल के रखना है, कहीं पे सेव करके, और ऑल्सो आपके कॉपी पर भी ये लिख के रख देना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको अगर आप खो देते हो और अगर आप फिंगरप्रिंट भी ऐड नहीं करते हो तो आपका वॉलेट आप रिकवर नहीं कर पाओगे और जितने भी पाई आप माइन कर रहे हो वो आपके लॉस हो जाएंगे। तो बहुत अच्छे तरीके से इसको आपको कहीं पर भी सेव करके रख देना है। कॉपी पे क्लिक करोगे तो पूरा पास फ्रेज जो है आपका कीबोर्ड पे कॉपी हो जाएगा। आप नोटपैड पे इसको पेस्ट करके रख सकते हो। ऑल्सो मैं सजेस्ट करूँगा स्क्रीनशॉट लेके भी रख दो और कॉपी पे भी लिख के भी इसको रख दो। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, यूज़ फिंगरप्रिंट पे क्लिक करना है। फिंगरप्रिंट आपको डालने के बाद उसके बाद कुछ ऐसा यहाँ पे आएगा। दो दो ऑप्शन मिलते हैं आपको यहाँ पे, सर्चेबल बाय यूज़र नेम पे क्लिक करना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो आपका वॉलेट जो है सक्सेसफुली क्रिएट हो जाता है। देख सकते हो आप लोग हमारा यहाँ पे वॉलेट आ चुका है और पाई टेस्ट नेट और मेन नेट का ऑप्शन हमें यहाँ पे मिल चुका है। तो यहाँ पे सेकेंड स्टेप कंप्लीट हो जाता है। अभी आपको pi network के एप्लीकेशन पे फिर से बैक जाना है और जैसे आप इसको बैक करोगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो वॉलेट क्रिएट करने का ऑप्शन जो है वो भी कंप्लीट हो चुका है। थर्ड ऑप्शन पे जो वॉलेट आपने क्रिएट किया है उसको आपको कंफर्म करना रहता है। तो उसके लिए सिंपली स्टार्ट पे क्लिक करेंगे और जो पास फ्रेज आपको शो हुआ था, जो कॉपी करके रखा है आपने, उसको आपको पेस्ट कर देना है और कंफर्म योर वॉलेट पे क्लिक करना है। तो हमने अपना पास फ्रेज यहाँ पे डाल दिया है और जैसे आप कंफर्म योर वॉलेट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एनेबल फिंगरप्रिंट का ऑप्शन आ जाता है। कभी भी आपको वॉलेट ओपन करना है तो या फिर आपका पास फ्रेज का ज़रूरत पड़ेगा या फिर आपको फिंगरप्रिंट से भी आप उसको ओपन कर सकते हो, तो ऐड कर सकते हो। उसके लिए आपको कंफर्म पे क्लिक करना है। अगर फिंगरप्रिंट ऐड नहीं करना चाहते हो तो क्लोज पे क्लिक करना। तो सिंपल मैं यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देता हूँ और फिंगरप्रिंट यहाँ पे डाल देना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फिंगरप्रिंट डालने के बाद यहाँ पे सक्सेसफुल का मैसेज आ चुका है, यानी कि हमारा फिंगरप्रिंट जो है ऐड हो चुका है। अभी यहाँ पे आप क्लोज पे क्लिक कर सकते हो। तो अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हमारा थर्ड ऑप्शन वॉलेट कंफर्म करने का वो भी हो चुका है। नीचे आपको वॉलेट आपका एड्रेस भी शो होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे फोर नंबर ऑप्शन कंप्लीट करना होता है, जो कि है यहाँ पे आपको लॉकअप कॉन्फ़िगरेशन का। तो इस पे जैसे आप क्लिक करोगे तो लॉकअप सेटिंग आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे बेसिकली आपको लॉकअप परसेंटेज और लॉकअप ड्यूरेशन सेट करना होता है, ठीक है। दो ऑप्शन यहाँ पे दिए गए, जितने भी परसेंट आप यहाँ पे सिलेक्ट करोगे, जितने टाइम के लिए करोगे, तो जो भी ट्रांसफरेबल आपका बैलेंस रहेगा वो बैलेंस आपका लॉक हो जाएगा वो पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए, ठीक है। जब वो टाइम ख़त्म होगा उसके बाद ये अनलॉक हो जाएगा, उसके बाद आप उसको यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे जितने भी आप यहाँ पे सिलेक्ट करोगे, सपोज़ आप 90% सिलेक्ट करते हो थ्री इयर्स के लिए, तो थ्री इयर्स के लिए आपका 90% अमाउंट जो है लॉक हो जाएगा, आपको उसको यूज़ नहीं कर पाओगे। तो जब भी आप यहाँ पे लॉकअप कॉन्फ़िगरेशन में आओगे तो यहाँ पे मेक श्योर कि आप कम से कम रखो और टाइम भी यहाँ पे आप कम सेट करो। जैसे मेरे मैं रिकमेंडेशन आपको करूँगा 50% और सिक्स मंथ के लिए आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। जितना ज़्यादा आप यहाँ पे रखोगे उतना ज़्यादा आपको माइनिंग रेट पे बूस्ट देखने को मिलेगा, यानी कि जिस स्पीड से आपका माइन हो रहा है उससे ज़्यादा स्पीड पे आपका माइन होने लगेगा, ठीक है। तो ये आप अपना हिसाब से रख सकते हो।
मैंने इसके रिगार्डिंग एक कंप्लीट वीडियो भी बनाया रखा है अच्छे तरीके से डिटेल्स में समझा के, तो डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक मिल जाएगा, वो वीडियो अच्छे तरीके से देखना, तभी जाके ये पेज पे आप आके अच्छे तरीके से आप कमिट कर पाओगे। अगर आप बाय मिस्टेकली कोई भी सेटिंग पे सेट कर देते हो तो वो टाइम पीरियड होने के बाद ही आप उसको चेंज कर पाओगे, उससे पहले आप उसको चेंज नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे आप ध्यान से और अच्छे तरीके से सोच समझ के अपना यहाँ पे लॉकअप कॉन्फ़िगर करना, ठीक है। अभी बैक आते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फोर नंबर भी कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद आता है फाइव नंबर पे जो कि है के वाई सी का, और सिक्स नंबर पे जो कि है के वाई सी रिजल्ट का। तो अगर आपने के वाई सी कंप्लीट कर दिया तो यहाँ पे आपको कंप्लीटेड शो होगा, और अगर रिजल्ट में आपका अप्रूव हो चुका है तो आपको कंप्लीटेड यहाँ पे रिजल्ट पे भी शो होने लगेगा। यहाँ पे देख सकते हो दोनों यहाँ पे हमारा कंप्लीटेड हो चुका है, यानी कि हमने के वाई सी कंप्लीट भी कर लिया और रिजल्ट में हमारा पास भी शो हो चुका है। अगर अभी तक के वाई सी नहीं किया है और अगर आपको जानना है कि कैसे के वाई सी करते हैं तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पर डाल दूंगा, वहाँ से जाके वो वीडियो आप चेक कर सकते हो और अपना के वाई सी ईजिली कंप्लीट कर सकते हो। तो विद इन वन डे के अंदर आपका के वाई सी भी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आते हैं सेवन नंबर ऑप्शन पे। तो अगर आपको टोकन्स रिसीव करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे साइन करना होता है। उसके लिए आपको सिंपली स्टार्ट पे क्लिक करना है और सबसे नीचे आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है, तो आपको सिंपली यहाँ पे आई एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पे अपने पास फ्रेज डालने हैं वॉलेट के और साइन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो यू आर ऑल सेट, यानी कि हमारा जो ये भी स्टेप पूरा हो चुका है। यहाँ पे आपका एक कॉन्ग्रेचुलेशंस का मैसेज भी शो हो जाता है। सिंपली आपको आई अंडरस्टैंड पे क्लिक करना है। आई अंडरस्टैंड पे क्लिक करने के बाद आपको वॉलेट एड्रेस और डिजिटल सिग्नेचर आपको दिख जाएगा। ये आप कहीं पे भी कॉपी करके लिख के रख सकते हो। अभी सिंपली आपको बैक आना है। देख सकते हो यहाँ पे सेवन नंबर स्टेप भी जो है हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमने अपना सातों स्टेप्स कंप्लीट कर दिया है। उसके बाद लास्ट ऑप्शन यहाँ पे migrate to mainnet का है। तो अभी यहाँ पे स्टेटस आप देख सकते हो इन क्यू दिख रहा है, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिकली कंप्लीट हो जाएगा अगर आपने सही तरीके से पूरा स्टेप्स कंप्लीट कर दिया है। और यहाँ पे आपको अपना जो है ट्रांजैक्शन डिटेल्स दिखेगा जो आपका ट्रांसफ़र हो चुका है Mainnet पे, राइट। तो ये जो है पूरा स्टेप्स कंप्लीट करने के बाद ऑटोमेटिकली आप जितने भी pi माइन करते हो या फिर आपके टीम के द्वारा माइन होते हैं वो ऑटोमेटिकली जो है Mainnet पर ट्रांसफ़र होते जाएंगे, ठीक है। जैसे आप वॉलेट पे ओपन करोगे तो हमने यहाँ पे अपना वॉलेट ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो pi mainnet है, यहाँ पे आपको वो बैलेंस शो होने लगेंगे। जैसे यहाँ पे बैलेंस आ जाता है उसके बाद आप यहाँ माइग्रेशन पे क्लिक करके ट्रांसफ़र कर सकते हो अवेलेबल बैलेंस पे, ठीक है। अवेलेबल बैलेंस पे आने के बाद आप किसी को भी अपने pi को सेंड कर सकते हो। तो सेंड पे क्लिक करना है, उसके लिए यहाँ पे एड्रेस डालना है, अमाउंट सेलेक्ट करना है और सेंड पे क्लिक करना है। जो फी लगेगा वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएगा। जब भी ये किसी भी एक्सचेंज पे लिस्ट होता है तो यहाँ पे आके ही आपको सेंड पे क्लिक करके वो एक्सचेंज का पर्टिकुलर आपको एड्रेस मिलेगा, वो एड्रेस पे आपको सेंड करना होता है आपके pi को, उसके बाद आप सेल कर पाओगे। उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे कि किस तरीके से सात स्टेप्स को हमें पूरा करना होता है Mainnet checklist का। कुछ भी अगर आपके मन पे डाउट्स है आप कमेंट पे पूछ सकते हो। और Pi network के बारे में और भी अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन चेक कर सकते हो, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पे और नीचे डिस्क्रिप्शन पे शो हो रहा है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।